Hello strengths, My name is Dr. Sajan Singh तो आज हम 12 Chemistry में फिजिकल केमश्टी का इंपोटेक्ट चैप्टर सॉलोसन पे बाद कर गए है और सॉलोसन के देखते हैं सॉलोसन के basic strengths किया है और सॉलोसन क्या होता है तो सॉलोसन से वहले हमें मिक्षेल की जरुड़ पड़ते हैं मिक्षर देखें क्या होता है मिक्षर यानि इन्दी में कहते हैं इसको मिस्टर तो दो या दो से अधिक पदहार्थों को किसी भी अनुपात में मिलाने से मिस्रण कहते हैं जलकलस चीन, जलकलस नमक, जलकलस रेत, वो सब मिक्षर कहलाते हैं, अब यह मिक्षर दो प्रिकार से इसको बना सकते हैं तो मिक्षर को मिक्षर दो प्रिकार का होता है होमोगीनस मिक्षर और दूसरे पार्ट से इसका है हेट्रोगीनस मिक्षर हेट्रोगीनस मिक्षर तो होमोगीनस मिक्षर तो पहले बात करते हैं होमोगीनस मिक्षर जोगीनस मिक्षर क्या है तो होमोगीनस मिक्षर यह है मालें जन्य बटन में जल लिया और सब्सक्राइब जलने की बात चीनी को उसमें नहीं दिखाई नहीं कि हो नहीं भीक्ति है क्योंकि जल और चीनी जब जुक्ते है कि तो चीनी क्या होते चीनी की करण कोई नहीं वाज्य अधिनी उसमें जल प्लस 211 भार तो उसमें क्या होतें और नहीं भीडिशाना पटी है क्यों इस है टीख ऑफ कि отмет जिए जल में चीनी तो चीनी और नमग की जल के अंदर जो कोई फेज नहीं बनती है जल की फेज बने जाए और उसमें घूलेने वाला पधार उसकी पार्टिकल से बहुत छोटे हो जाए जो हमें दिखाई ना दे यानि उस ही को कहते हैं होमेजनेस मिक्षर होमेजनेस मिक्षर क्या है क्या है एक प्रू शॉलूसन है अब यह क्या है वह में गए सकते हैं यूनिफॉर्म सालूसन है विप्र शें यू इधार मिनने सब्सक्राइब हथ और में से अपने शनiqué सब्सक्राइब को अगए में दिखाए जिए जाविक जौब अलग दिखाए दिती है यानि आप दो फेज वर्लगी फेज़ अदिए टो इसके मुलाओं वह सेम मात्रा में नहीं बुला है है घ्रोजीनस मिक्षर है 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 तो अब है तो हमारे हैं हमारे मिक्षर की कि नियुक्त कहला तो मिक्षित की हुमोजीनस मिक्षर से निकल आती है है कि हम स्वाजिनस मिक्षर एज उमोजीनस मिक्षर एज जो यह जो से अधी पतहार्तों के समावगी मिस्तरां को क्या रहते हैं उसको solution कहते हैं हो मैं यह से मिक्षट इजट पूर सबिस्टेंज की स्कॉर्ड सॉलुशन है यह इसमें पार्टिकल प्रूर सॉलुशन वाले हैं और इसमें कॉलाइडर पार्टिकल और सस्पेंशन वाले थे इक्जाम्पिल्स देखते लिए सॉलुशन के इग्जाम्पिल्स क्या जैसे जल प्लस चीनी तो जल में जरल में चीनी होते हैं, चीनी जल के अदर समान मात्रा में घूल जाती है तो जल और प्लश चीनी मिलकर के कैसा मिस्टर बना लेते हैं यह हमाउंगी मिस्टर जो को पेसली का आती है अब यह क्या है समांगी मिसर्ण क्या है हुमजिन स्मिक्षा तो समांगी मिसर्ण जिन पदहार के मिलने से यानि जिन जिन सबस्टेंस के मिलने से बना है उन्हें कहते हैं उसके जिसकी मात्रा ज्यादा होगी उसे कहते हैं विलायक यानि इसे क्या कहते हैं और जिसकी मात्रा कम होगी उसे कहते हैं सॉल्यूट और जो समांगी निसरा बनेगा उसे कहते हैं स्वाइट कि यह ओघ्चा सब्सक्राइब जिसकी मातरा सॉलूट के मिलने से क्या बजाएगा सॉलूशं बने through जैसे और श्राइब जादा है वो सॉल्वेंट और शॉल्वेंट और शॉल्वेंट गौन क्या बनाते हैं तो अब जैसे और सिप्ट एग्जाम्पिल लेक है तो फिर्ष्ट इग्जाम्पिल हुआ जैसा माले जाल घुन नमक का फॉर्मुला होता है यह यह एंदे जलिगंदर हम नमक हो T यारी यीक मिलाए के अंदर को दूलेने वाला पथारत सामान मातरह में गूल जाए और जो मिष्डट बना है उसके प्रितीग रचनद समान हो जाए चिसे को समांघी कियेते हो समांगी मिष्डट है एक सब्सक्राइब करते हैं तो झालने करते हैं कि यह समांगी सब्सक्राइब तो जब प्लस ऑशिक्षान क्या बना रहा है यहां एक समांगी समांगी कहते हैं मिक्षर शमां की मिस्रत है कि समांगी मिस्रत है किसे एक्या रखार है करें है अब जैसे कहें वह चीनी का नहीं है अपर चीनी ने पानी को सोक लिए तो वहां पर चीनी की मातरा जादा है और नमक की मातरा कम है यानि उसकी चीनी की मातरा जादा है और पानी की मातरा कम तो हम यह कह सकते हैं एक प्री सिस्टम के अंदर सॉल्वेंट वी हो सकता है और सॉल्वेंट हो सकता है इने डिपेंड कटाउं की कॉंटिटी पर आप ही नहीं इस अब बात करते हैं तो सॉल्वेंट क्या होता है एक होमोजिनस मिक्षर अब देखिए सॉल्वेंट के ट्राइप्स की बात प्रते हैं ट्राइप्स और सॉल्वेंट तो तो ट्राइप्स और सॉल्वेंट की फीजिकल की फीजिकल इस्केट के आधाहर पर है और दूसरे हैं सॉल्वेंट की आधाहर पर तो पहले बात करते हैं यानि इसके फीजिकल इस्टेट यानि ओन दा बेसिस ऑफ फीजिकल इस्टेट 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 ओप अ क्यानि इस्टेए बीजिकल इस्टेट इस्टेट इस्टी इस्सी पाट्स इसके आधार पर concentration concentration of इसकी concentration solute solute जो उसमें गुणा वजिसकी quantity कम होती है तो types of solution के दो parts होगे एक तो solute और solute की physical state क्या है उसके अगर solute की concentration क्या है उसके आधार पर इसके parts वोगे तो इस आधार पर ते 9 types की होते है और इससे अधार पर होते हैं 5 types की ठीक है तो बात करते हैं on the basis of physical state of solute and solute एक बार मैं repeat कर लेता हम कि solute एक homogenous mixture है और homogenous mixture क्या है जिसमें solute यानि solute क्या है solute क्या है solvent के मिलने से बना है तो दिहान रटना solution में जिसकी quantity जागा होगी कि वो solvent है और जिसकी quantity कम है वो solute है तो quantity का अधार पर हम उसको छाट सकते हैं एक एक जाम्पिल्माव को बताता हूं फिर आप नेक्स आभी चलते हैं जैसे water हिंदी मिक्स दौना मिला कि कर आता हम क्योंकि मुझे पता है हिंदी वाले श्टैट्स भी मेरी विडिया देखते हैं तो water plus NACL water plus NACL water माले मैं यहां पे ले लिए 500 और NACL मैं ले इसमें 5.85 ग्रम जिए तो हमें पतर है कि water के अंदर NACL समान मात्रा में गुल जाता है यह नि NACL water in regular सब ही में समान मात्रा में उखले गा ऐसा नहीं है water in regular species नहीं जादा होला ऐसा विलफिल महीन है a NACL water सब ही poroing water देनर समान मातरा में गोलेगा और उसके जो सॉलुसों यहां बनेगा उसके प्रितिक बाग की रच्छना भी सेम होगी अब यानि मैंने माझे जो बॉटर देनर और गोला उसके दो ग्लास अलगल कर लिए तो दौनों ग्लासों में देखेंगा इसका मलग यह हुआ कि एनसेल की महात्रा जलग इंदर समान मात्रा में तो एकली निसल नियुक्त बना इतिना कि अब देखिए जाए इसको गूलते हैं और 5.85 घ्राम कॉंटिते हैं का में एक वह सॉल्यूट यह सॉल्यूट है तो सवेट्स वह बना सकते हैं तो हमेशा देहां देखने स्वाइट की मात्रा कि एम आव शॉल्वेंट की मातरा हमेशा सॉल्वीट देंगी याधा रहीगी ज्याधा रहेगी है कि हमास पें सॉल्वेंट का याधा सकते कौन सॉल्वेंट है और एक इसमें पर लिखें होगे नेक्ट कॉपिक पे हमाँ बरने हैं अब जैसे लिए मैंने लिए वाटर और फिर प्लास इस हाई लाएंपोल सीटुएज़ फाइफ और अब वोटर मैंने उसमें मिलाया है मान लिए यानि सेवन्टी एमल या नैंटी एमल कर लेते हैं इसको नैंटी एमल का अधि यानि व्यां है कि यहां लुए है कि इसमा है कि इस्एमल क्यान है जाधा है यह सल्वेट है और फिर अधिट इसलीच उन्द यह जोड़ा आप अब इस आधा कि इतने टाइप्स की बतायते हुआ सौलूसन नौट थे उते हैं को फस्ट गार दोबार को दिख देता हम ओन दा वेसिस अन दा बेसिस ऑफ फिजीकल स्टेट on the basis of physical state of solute and solvent and solvent यहनि solute and solvent की physical state क्या है तो देखें फ़र्ष बना पे एक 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 1 2 3 3 4 5 6 7 8 अब यहां पे ले ले लेते हैं solvent solvent और यहां पे ले ले लेते हैं solute solvent और solution की physical state क्या रहे हो हुए यहां लिख लेते हैं solution किस फॉर्म में बनेगा और दर लिख देते हैं इसके एक जाप्सन इसके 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 बन सकते हैं आए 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 ठीक है तो पहले बाद solvent ही होते है वह solvent बहुत इसी है solvent है solution की की substance की mostly आप आए संस आए हो इंटे निस विटो इसे को ट्रमबाय चलने वो इस और इस ऑलीड लिक्वीड इस यह जी सॉलिड को इसे यह जहीं सोलिड इस रिपीड होती रहे जाए से सॉलिड है फिर की आएगे शनुडाल फिर क्याएगा इसका पाल त्यक्तिक है कि अब देखों मैंने बताया था था प्रड़क स्वाइट की फॉंटी स्था रहती बहुत कम रहती है यह वाले जूलुट इसके अकटर है अब से ज़ी जीमिन के ज़्धा होगी सोलेशन रुए तो जो ऑन ऐसे होते है मैं सबस्किल एक रहती है तो यहीं सबस्राइब यह भी सॉलेड यहां पे कौन साओ आप ज कर दो एक टिल्ट यह लिक टेट जाएब गैस एक्जाम्टी सब्सक्राइब कौन सालिट इस वाने से इसा इसा कौन से बनाता है तो आपने सुना होगा पीत पीतल के बरतन बहुत ज्यादा बनाए जाए पीतल किस किसके मिलने से बनती है कोपर क्लास जीन के मिलने से बन की तो कॉपर लगवा उसमें कितना होता है एक्टी परशेंट है और जीन कितना होगा पर इसमें 20 परशेंट है तो हम देख सकते हैं कॉपर और उसमें जाता है अब बात करते हैं सॉलिड लिकुड उखला हो तो वह बनता है जैली जैसे से जैली होते बाहर से सॉलिड है अंदर उसमें लिकुड भरा होगा जैसे नगरिंट है और में प्लस उसमें अरोगें वाटोग उसमाल शाण या घैसन सो गान फुर्ष गास कभा आते हैं अब आते लिकुड सॉलिड तो सिंपल है निकुड और लिकुड उर निक्टुड नहीं कहा है जै जलन दकट रख़वाट है क्या है वाटर यानि वाटर प्लास रीकल या रीकल चंटे क्या रहे सकते हैं शुगर बहुत सारे लिए उपनी से हैं इक वह है लेकिन लिक्वड में हाँ लिक्वड में सॉलिड प्लिद लिक्वड है और शुगर ऑल शुग्ड है कि यह लिक्वुड है कि सॉलेड और सुभर में क्या है तो एसे लिक्वुड लिक्वुड की बाप करते हैं लिक्वीड में क्या बनता है वाइन वाइन इसके में बनती है और और ग्लास इथाल अल्पोहल तो वाटर क्या है वहांए पर मिलन गया है कहा कि शोयूशन शोलुशन यह गे जली हो गए अपने से आपने लादो, सोडा वोटर. या यहाँ पर रख शक्ते हैं, कोल्ड ड्रेंग पिया जाएगे. कोल्ड ड्रेंग, क्याने सी ड्रेंगे. तो आप दें, कोल्ड ड्रेंग मेलेक्ड़ होती हैं, उसमें स्यूटू गैस भरी ही होती है. जब उसको और कोख खोद दें तो उसमें से बहुत एक साथ हो इस्यूटू गैस में सॉलिड दूला हुआ तो वायू प्लस कपूर यानि एर प्लस कपूर आज़ेगी तो फिर गैस और लिक्विड यानि गैस में लिक्विड दूला हुआ वायू प्लस नमी यानि एर क्या है गैस और गैस ये एर होती है क्या होती है एर क्या है उसमें नाइट्रोजन गया है तो ये यह आपके सामने थे से तीन सुलेट रिकोड और तीन गैस समय है और जो सॉल्वांट्ट पीजी कले स्टेटेट है इनकी क्वांटिटी ज्यादा होती है तो उसी जाप से सॉल्वसन के नौट नए टाइट्स हुए पूरे आप हमारे सिल्वस में जातके लिट्वूड वाले हैं यह वाले हैं हमारे स्लेवस में यह हमारे स्लेवस में हैं तो सारे इस जादा होता है यह अग्षा दें तो बीटाइब्स आप बी टाइप सी बात करते हैं बी पार्ट एक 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 टाइप कंप्लेट होगा